Hello everyone, welcome back to our channel. आज मैं आपके लिए लाई हूँ ट्वेल्थ क्लास पॉलिटी का chapter rise of popular movement के इंपॉर्टेंट टेक्सुअल क्वेश्चन। मैं करवाने जा रहा हूँ क्वेश्चन नंबर सेवन। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा कि Narmada Bachao Aandolan जो था उसने जो Narmada Valley पर dame project बन रहा था उसको oppose क्यों किया, यानी कि उसका विरोध क्यों किया। अब सबसे पहले मैं आपको थोड़ी Narmada Bachao Aandolan के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताती हूँ। नर्मदा आंदोलन जो था, Narmada Bachao Aandolan जो था वो 1985 में शुरू हुआ था। किनके द्वारा शुरू किया गया था? मेधा पाटेकर के द्वारा, ठीक है। और नर्मदा जो नदी है जो कि गुजरात में है, इसके ऊपर एक डैम बनाया जा रहा था जो कि मल्टीपर्पज़ डैम था, ठीक है। अब इस डैम के नीचे क्या था, कम से कम सैंतीस हज़ार हेक्टेयर जो ज़मीन आने वाली थी और वहाँ पर लोग रहते थे, ठीक है। और अब 450 गांव जो थे वो सैंतीस हज़ार हेक्टेयर की ज़मीन पर रहते थे। अब वहाँ पर एक प्रोजेक्ट बनने वाला था। अब उस प्रोजेक्ट को बनने से पहले उन लोगों को दूसरी जगह उनकी रीलोकेटेड किया जाना था, यानी कि उनको दूसरी जगह पर बसाया जाना था, ठीक है। अब क्या हुआ कि 2006 में क्या हुआ कि उस ज़मीन, उस डैम की 2006 में उस डैम की ऊंचाई कितनी थी, 110, ठीक है। उसके बाद उसको बढ़ाया कितना जाना था, 122। अब जो मेधा पाटेकर थी, मेधा पाटेकर ने क्या किया, वो अनशन पर बैठ गए, यानी कि खाना पीना उन्होंने छोड़ दिया। उन्होंने कहा कि जब तक लोगों को दूसरी जगह पे शिफ्ट नहीं किया जाएगा और डैम से जितने भी प्रॉफिट हो रहे हैं उनमें लोगों को, पब्लिक को भागीदार नहीं बनाया जाएगा, तब तक वो अनशन से नहीं उठेंगे, ठीक है। अब इसमें गुजरात, एमपी, महाराष्ट्र के जो आम लोग थे और जो वहाँ के आदिवासी थे और पर्यावरण और मानव अधिकार जो कार्यकर्ता थे उनको उन्होंने बढ़ चढ़ कर भाग लिया। फिर क्या हुआ, सत्रह अप्रैल, सत्रह अप्रैल को क्या हुआ, सत्रह अप्रैल 2006 में कोर्ट का ऑर्डर आता है कि जब तक आप लोगों की रिहेबिलिटेशन नहीं करेंगे तब तक आप डैम के प्रोजेक्ट को आगे नहीं बढ़ा सकते। ये थी इसकी हिस्ट्री, ठीक है। अब देखते हैं Narmada Bachao Aandolan जो था वो एक कलेक्टिव लोकल ऑर्गेनाइजेशन थी, यानी कि आम लोगों के द्वारा शुरू किया हुआ मूवमेंट था जिसमें जो रिवर नर्मदा थी उसको सेव करने की बात की गई थी, इसलिए वो मल्टीपर्पज़ जो डैम कंस्ट्रक्शन थी उसको oppose कर रहे थे, यानी कि उसका विरोध कर रहे थे। और उन्होंने जितने भी ऑन गोइंग डेवलपमेंट प्रोजेक्ट थे कंट्री उन पर सब क्वेश्चनिंग भी किया, जितने भी उस टाइम में ऑन गोइंग डेवलपमेंट प्रोजेक्ट चल रहे थे कंट्री में उस पर भी क्वेश्चन किया, ठीक है। Narmada Bachao Aandolan जो था उस पर एक डैम बन रहा था जिसका नाम था सरदार सरोवर प्रोजेक्ट, उसको oppose किया, ठीक है। और उन्होंने जितने भी ऑन गोइंग डेवलपमेंट प्रोजेक्ट चल रहे थे उससे, उसके नेचर से कंसर्निंग इश्यूज पर क्या की, क्वेश्चन पुट की, जैसे कि जो मॉडल ऑफ डेवलपमेंट है उसकी एफिशिएंसी क्या होगी, ठीक है, जो कंट्री फॉलो कर रही है मॉडल ऑफ डेवलपमेंट उसकी एफिशिएंसी क्या होगी, और पब्लिक क्या चीज़ है public interest in a democracy, ठीक है, इन सब पर क्वेश्चन पुट किए गए। उसके बाद उन्होंने क्या कहा कि प्रोजेक्ट से जितना भी फ़ायदा होगा उनमें उनकी पहले तो एनालिसिस की जाए और उसके बाद लोगों को उसमें भागीदार बनाया जाए, ठीक है। और उसके बाद ये जो जैसे ही डैम बनेगा उसमें 245 जो विलेज हैं वो क्या होंगे, डूब जाएँगे, जिसमें दो से ढाई लाख की जो पॉपुलेशन है उनको फिर से रिलोकेट किया जाना चाहिए। यानी कि वो चाहते थे कि डैम बनने से पहले लोगों को फिर से जगह दी जाए। जैसे कि आप जानते हैं कि जब भी कोई सरकारी काम किया जाता है तो अगर मानो कि वहाँ पर बस्तियाँ बसी हुई हैं तो गवर्नमेंट क्या करती है, या तो उनको मुआवजा देती है, पैसे देती है, तो या तो उनको ज़मीन के बदले ज़मीन दी जाती है ताकि लोग ज़्यादा इफेक्ट ना हो, ठीक है। इस मूवमेंट ने प्रॉपर रिहेबिटेशन की मांग की, यानी कि लोगों को प्रॉपर तरीके से बसाया जाना चाहिए, ठीक है। जो भी डैम से प्रोजेक्ट से डैम बनने के प्रोजेक्ट के कारण इफेक्टेड हुए हैं जो भी लोग, उनको प्रॉपर बसाया जाना चाहिए। उसके बाद इस मूवमेंट ने जो nature of decision making process था, जब भी कोई mega scale development project frame किया जाता है उसमें जब डिसीजन लिए जाते हैं तो उनके नेचर पर भी क्वेश्चन पुट किए, यानी कि लोग चाहते थे कि जब भी कभी नेचुरल रिसोर्सेज से रिलेटेड या कुछ भी जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस होता है, जब भी कोई mega scale project development project होता था उनमें लोगों को भी बात करने की परमिशन दी जाए, यानी कि सरकार पहले लोगों से बात करे, विचार विमर्श करे, उसके बाद ही कोई भी प्रोजेक्ट शुरू किया जाना चाहिए। क्योंकि जब भी कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट किया जाता है तो लोगों को डेफिनेटली कुछ ना कुछ दिक्कत रहती है और वो चाहते थे कि पहले लोग सरकार से बात करें, सरकार उनसे विचार विमर्श करे, ठीक है। उसके बाद फिर क्या हुआ कि एन बी यानी कि नेशनल सॉरी Narmada Bachao Aandolan के कारण नेशनल रिहेबिटेशन पॉलिसी को बनाया गया 2003 में, ठीक है। ये इसकी क्या थी, अचीवमेंट थी। और 2006 में जैसे कि आप जानते हैं कि सतारह अप्रैल 2006 में कोर्ट ने भी साफ तौर में कह दिया था कि जब तक आप लोगों को दूसरी जगह पे शिफ्ट नहीं करते, उनको रीलोकेट नहीं करते, तब तक आप डैम की काम को आगे नहीं बढ़ा सकते। Thank you.